Feedback दो या feedback लो, इसके बारे में मैं आज आपसे बात करने वाला हूं। मेरा नाम है डॉक्टर Dr_Deepak_Kelkar, मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुख्य तज्ञ हूं। महाराष्ट्र में मुंबई, पुणे, अकोला यहाँ प्रैक्टिस करता हूँ। संभाषण में किसके साथ में बातचीत कर रहे हो, किसको समझा के दे रहे हो, किसको कुछ काम बता रहे हो करने के लिए, हर बार feedback लेना बहुत जरूरी है। जिसको भी आप काम बता रहे हैं उसको यदि मालूम है कि मुझे वो बाद में पूछने वाले हैं नहीं, या कब पूछेंगे ये पक्का नहीं किया हुआ, ये डिसाइड नहीं किया हुआ, मुझे काम पता है बाद में पूछने वाले हैं नहीं, तो वो काम सामने वाला काम ही नहीं करने वाला है, वो काम करते ही नहीं। तो feedback जब उसको मालूम कि feedback लेंगे, मेरे को पूछेंगे, कितने बजे पूछेंगे, काम किया कि नहीं किया, ये जब सामने वाले को मालूम है कि feedback लेंगे तब वो काम करता है। तो feedback इसके लेना है कि भाई सामने वाले को लगेगा जिसको हमने काम बोला है उसको कि नहीं ये मेरे को पूछने वाले हैं, और जब पूछने वाले हैं ऐसा उसको मालूम है तो वो काम करेगा। और पूछने वाले हैं और वो कितने बजे पूछने वाले हैं ये उसको मालूम है तो बहुत ही अच्छा काम हो करेगा और जल्दी अच्छा काम हो जाएगा और जल्दी काम हो जाएगा। Feedback यदि नहीं है, यदि आप feedback की सिस्टम नहीं है, यदि आप feedback लेते नहीं हो, देते नहीं हो, तो वो डिसास्ट्रस है, घातक है। डेलीगेशन आप किसको करते हो, डेलीगेट करते हो काम, और डेलीगेट करने के बाद में यदि आपके पास में feedback लेने की प्रथा नहीं है तो वो घातक हो सकता है, वो काम करेगा नहीं, और फिर आप बोलेंगे देखो लोग काम करते नहीं है। तो इसलिए feedback लेना जरूरी है, वो भी टाइम डिस्टेंस फॉर्म में। मतलब कैसा कि सामने वाले को मैंने बताया कि भाई चलो ये ले लो कागज और ये कागज के जीरोक्स करके लाओ, तो मेरे को feedback देगा, लाया नहीं लाया, पहले डिसाइड। दुकान बंद है, जीरोक्स की दुकान बंद थी, या पैसे नहीं थे उसके पास में जीरोक्स लाने के लिए, या शाम को लाने वाला है, कितने बजे लाने वाला है, दस मिनट में लाने वाला है। मतलब जब काम हम बताते हैं तो feedback लेना जरूरी है और वो काम हुआ कि नहीं हुआ और उसका समय वो पक्का होना जरूरी है। अब feedback में क्या होता है कि कोई व्यक्ति काम करता है डेलीगेट के बाद में, तो उसको आपको feedback देना है, मतलब काम कैसा किया। तो feedback में एक तो दो प्रकार के feedback होते हैं, पॉजिटिव feedback और दूसरा सेकंड, तो आप बोलेंगे निगेटिव feedback, मैं बोलूंगा नहीं, निगेटिव feedback नहीं, पॉजिटिव feedback है। इसका मतलब उसने जो किया उसके बारे में क्या क्या अच्छा किया वो आपने उसको पॉजिटिव feedback देने का है। दूसरा जो है feedback उसको बोलते हैं कंस्ट्रक्टिव feedback, और कंस्ट्रक्टिव feedback इसका मतलब वो क्या गलतियां हो गई ये न बताते हुए क्या सुधरना चाहिए उसके बारे में हम बताएंगे, क्या करना चाहिए उसने उसके बारे में बताएंगे। सब्जी में नमक डाला नहीं इसलिए सब्जी ठीक नहीं हुई, ये feedback देने के बदले सब्जी में थोड़ा नमक ज़्यादा रहता था तो सब्जी और टेस्टी होती थी, ऐसा हम बोल सकते हैं। तो कंस्ट्रक्टिव feedback, कभी भी feedback देने के समय सैंडविच अप्रोच होना जरूरी है। कंस्ट्रक्टिव feedback मतलब सैंडविच अप्रोच। सैंडविच अप्रोच में क्या होता है, सैंडविच में क्या होता है कि ऊपर ब्रेड रहती है, बीच में मसाला भरते हैं, प्याज, आलू, ककड़ी, गाजर, सब बीच में मसाला रहता है और नीचे फिर स्लाइस रहेंगे ब्रेड की, मतलब ब्रेड मसाला स्लाइस सैंडविच। तो वो सैंडविच होना जरूरी है। आपको जो भी feedback देना है पहले अच्छा बोलो, बाद में जो भी आपको कंस्ट्रक्टिव बोलना है वो बोलो, और बाद में फिर अच्छा बोलो, ताकि जब वो आपसे दूर जाएगा तो वो एम्पावर्ड होके जाएगा, शक्तिशाली बन के जाएगा। feedback देने के पहले ही ये बोलो कि क्या मैं आपको feedback दे सकता हूँ, उसकी परमिशन लेना है तो ही feedback देना है। हमको लगता है कि मैंने feedback देना चाहिए और सामने वाला सुनने के मूड में नहीं है तो feedback देना कोई ज़रूरी नहीं है। स्पेशली घर में पत्नी को feedback देते हैं, सब्जी कैसी बनी या दाल चावल कैसे बने उसके बारे में feedback देना है तो पूछे बिना feedback मत दो। किसी को भी उसकी परमिशन बिना feedback मत दो या उसने पूछे बिना feedback मत दो। और feedback कभी भी देना है तो पॉजिटिव feedback देना है, कंस्ट्रक्टिव feedback देना है और कंस्ट्रक्टिव में सैंडविच feedback देने का है ताकि उसको बुरा ना लगे। क्योंकि हमारा मकसद ये है कि सामने वाला ग्रो होना चाहिए। सामने वाला ग्रो कब होगा? जब उसको आप feedback देंगे तब, है ना। मराठी में कहा होता है कि निंदकाचे घर असावे शेजारी। इसका मतलब ऐसा है कि आपकी टीका करने वाला जो है वो अपना पड़ोसी रहना चाहिए, बराबर है। मगर वो टीका इतना करता इतना कर रहा है कि अपन डाउन हो गए, डिसएम्पावर्ड हो गए, वो भी नहीं होना चाहिए। तो हमारा एम्प्लॉय जो है उसके ऊपर बहुत टीका करना, बहुत उसको नीचा बताना, बहुत उसको उल्टा पुल्टा बोलना, निगेटिव बोलना, इसके बदले भाई अच्छा क्या किया वो बताओ, बाद में क्या कहाँ सुधर सकते हैं वो बताओ, और बाद में फिर और अच्छा क्या क्या हो गया वो बताओ, और आगे क्या स्कोप है, आगे कहाँ आप अच्छा कर सकते हैं वो बोल के उसको विदा करो। तो इस तरह का हमारा feedback रहता है। feedback बहुत ही ज़रूरी है। feedback से आदमी सुधर रहा है पक्का, उसका परफॉर्मेंस अच्छा हो जाएगा। मगर feedback देने के समय सामने वाला डिसएम्पावर्ड होगा ऐसा कभी भी feedback आपने देना नहीं है। शक्तिशाली हुई होना चाहिए सामने वाला, शक्तिहीन नहीं होना चाहिए feedback देने के समय। और जब आप feedback देते हो तो बिना पूछे किसको feedback मत दो। लोग feedback और कोचिंग इसका फर्क भी नहीं समझते हैं। कोचिंग करना मतलब उसको कोच करना, सिखाना। कोच रहता है ना स्पोर्ट्स में, सचिन तेंदुलकर के कोच थे रमाकांत आचरेकर। तो कोच हर हमेशा गलतियां बताता है, हमेशा कहाँ सुधर सकता है सामने वाला प्लेयर वो बताता है।
तो किसी ने आपको कोच बनाया तो फिर आप गलतियां बताओ, कोच गलतियां बताएगा। Feedback में क्या होता है, feedback में वो कहाँ सुधर सकता है और उसने जो किया वो कैसा रहा, उसके बारे में आप उसको feedback देते हैं। Feedback फॉर्म आप रख सकते हैं। आपके यहाँ जैसा हम एयरलाइंस में जाते हैं, हवाई जहाज से प्रवास करते हुए बोलते हैं feedback फॉर्म भर के दो कि हम कहाँ सुधर सकते हैं, क्या डेवलपमेंट, क्या इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। कोई रेस्टोरेंट में जाते हैं तो वहाँ वो आपको feedback फॉर्म देते हैं कि भाई हमारा feedback फॉर्म भर के दो कि हम कहाँ सुधर सकते हैं, क्योंकि feedback रहा तो हमको सुधरने का मौका है। तो आप feedback देने के समय भी आपने सामने वाला ग्रो होना चाहिए ऐसा feedback दो तो उसमें बहुत मजा आएगी। वीडियो अच्छा लगा तो जरूर सभी एंटरप्रेन्योर्स जो है, बिजनेसमैन जो है, जो टीम को चलाते हैं, उनको सभी को ये वीडियो शेयर करो ताकि हर व्यक्ति, हर टीम मेंबर उनका ग्रो होगा। Thank you very much.